हेलो स्टूनेंट्स और बीए फास्ट येर, एकॉनोमिक्स, पेपर सेकंड में आज हमारा टॉपिक है पौवर्टी इन इंडिया, ये भारत में निडधंता इसमें सुनी हैं पहले, इसका मीनिंग है ये कि निडधंता का आर्थो बस्तोता निर्धन तथा निर्धनता को पहचानना सरल है किन्तो इसे परिभाशित करना कठिन है फिर भी पृतेक देश में निर्धनता को परिभाशित करने का प्रियास किया गया है और बिन बिन संस्थाओं वा अर्धशास्तियों निर्धनता को बिविन प्रिकार से परिभाशित किया है मोटे तौर पर निर्धनता से इतात पर उस अवस्ता से है जब समाज का एक बर्ग अपने जीवन स्वास्ते एबं कारे को शल्ता के लिए आवशक निर्धनता मुपभोग आवशकताओं को पूरा करने में अपने को असमर्थ पाता है अब आता है relative and absolute poverty यानि की सापेक्ष और निर्पेक्ष निर्धनता इसमें निर्धनता की निर्धनता की निम्लकित दो धारनाएं हैं फर्स्ट है relative poverty यानि की सापेक्ष निर्धनता सापेक्ष निर्धनता से अपिप्राय बिविन भर्ग के लोगों में प्रदेशों या दूसरे देशों की तुनला में पाई जाने वाली निर्धनता से हैं जिस देश राज्य वर्ग का जीवनिस्तर दूसरे देश राज्य वर्ग से नीचे आया जाता है वे सापेक्ष रूप से निर्धन माने जाते हैं दूसरे शब्दों में सापेक्ष निर्धनता आय में पाई जाने वाली असमानता को प्रकट करती हैं भारत में खेती हर्फ मजदूर ग्रामिन दस्तिकार अनुसुचित जाती एवं जन जातियों के लोग घरेलू नौकर दैनिक मजदूरी करने वाले श्रमिक आधी निर्धन लोगों की श्रेडी में आते हैं संयोक्त राश्च संग के अनुसार वे राश्च सापेक्ष रूप से गरीव माने जाते हैं जिनकी प्रती व्यक्ति प्रती दिन की आय एक डॉलर से कम हैं इस द्रश्ची कोर से भारत, अमेरिका, जापान, जर्मनी, चीन, आधी देशों की दिन लोग में निर्धन हैं इसके आगे देखिए, यह है सारडी वन, कुछ देशों के प्रती की प्रती व्यक्ति आय दोजा ग्यार है इसमें करम संख्या, देश, यह प्रती व्यक्ति रास्टी आय डॉलर में उससे पहले हैं, USA, USA की है 48,620 सब डॉलर में रखी हैं, नंबर सेकेंड, जापान, 44,900 थर्ड है, UK, 37,780 फोर्थ है, चीन, 4,940 फिफ्थ है, शिरी लंका, 2,580 सिक्स है, भारत, 1420 सेविन्थ है, पाकिस्तान, 1120 अब सुनिये इसमें सोर्स, वर्ड डेवल्प्लमेंट रिपोर्ट, 2013 इसमें सुनिये इन समंकों से, हम सुरक्षि ढम से यह भी निशकर्ष निकाल सकते हैं कि भारत जैसे देशों की प्रतिवक्ति आए अमेरिका जैसे देशों की तुल्णा में काफी कम हैं इसलिए भारत बिक्सित देशों की तुल्णा में एक निर्धन देश है इसलिए इसे एक अल्प बिक्सित देश सुईकार किया जाता है सापिक्ष निर्धंता की व्याख्या आई में पाई जाने वाली असमान तक के रूप में भी की जा सकती है वर्ल्ड डेवलप्मेंट रिपोर्ट के अनुसार भारत में निम्न इस्तर के 10 प्रतिशक्त लोगों का रास्टी आई में केवल 3.5% भाग है जबकि उपरी इस्तर के 10% लोगों का 33 प्रतिशक्त भाग है एक छेत्र के लोगों की आई के असमान वित्रण के रूप में निर्धंता लारेंज वर्क्रो या गिन्नी कॉंफी शेट की धाना के प्रियोग द्वारा मापज आता है लॉरेंज वर्क्रो लॉरेंज वर्क्रो आई प्राप्त करता हो के संचई प्रतिशत के संधर में कुल प्राप्त की गई या करता हो के संचई प्रतिशत ग्राफ प्राप्त होती है जासे लिए रखाएक चेक्रो यह यह रखायें यह भी्ने प्राप्त करता हो संचाई प्रतिशत ग्राफक और प्रतिशत करते समय सबसे कम आयप्राप्त करता से शुरू करते हैं यदि सभी आयप्राप्त करता का आय में हिस्सा बरावर रहे अर्थात 30 प्रतिशत लोगों के पास 30 प्रतिशत आय का हिस्सा हो 20 प्रतिशत लोगों के पास 20% हिस्सा हो तो हमें एक बिस्ष प्रकार की लॉरेंज बक्र प्राप्त होगी इसे हम नर्पेक्ष समता रेखा एक्विटी लाइन कह सकते हैं यह एक मानक या काल्पिन रेखा होगी वास्तरिक अकड़ों पर आधारित लॉरेंज बक्र इस समतारेखा से जितनी ही दूर होगा दुशमता उतनी ही आधिक होगी जैसा की इस चित्र में प्रतिशित किया गया था नंबर सेकेंड आता है एपसोलूट पॉवर्टी यानिकी निर्पेक्ष निर्धन्ता निर्पेक्ष निर्धन्ता से अभी पराय किसी देश की आर्थिक अवस्ता को ध्यान में रखते हुए निर्धन्ता की माप से है अधिकतर देशों में प्रतिव्यक्ति उपयोग की जाने वाली कैलोरी तथा निर्धन्ता मुपवोग इस्तर द्वारा निर्धन्ता को मापने का प्रियत्म किया गया है भारत में निर्पेक्ष निर्धन्ता का अध्यान निमलके दो आधारों पर किया जाता है नमबर वन है कैलोरी क्रिटेरिया यानि की कैलोरी माप दंड एक व्यक्ति एक दिन में जितना भोजन प्राप्त करता है उससे प्राप्त शक्ति एनर्जी की कैलोरी द्वारा माप जाता है नमबर दो मिनिमम्म कंजूम्शन एक्स्पेंडेचर क्रिटेरिया नियुंतम उपभोग वे माप दंड योजना आयोग द्वारा नियुक्त विशेशग समिती ने निर्जनता रेखा अपनाने के लिए नियुंतम उपभोग वे माप दंड अपनाया है अगे देखिए अब आता है सार्णी तू यानिकी निर्पेक्ष वा सापेक्ष निर्धनता में अंतर इतना सुनिए एक तरफ निर्पेक्ष ले रखा है निर्धनता एक तरफ देखा सापेक्ष निर्धनता यानिकी इसका सबसे पहले अर्थ हो इसका तातपर निर्धनता के लिए निर्धारित की गई नियुंतम आवशक्ताओं से है इसमें नमबर वन है इसका तातपर आई की असमानता तथा वित्रण से है इसका अभिप्राय उन लोगों की संख्या से है जो निर्धनता रेखा से नीचे रहते हैं इसमें यह दो रास्ट्रों या समाजों के बीच तुल्नात्मक अध्यन हैं यह सापेक्षिक निर्धनता को दर्शाता है नमबर थी आता है माप इसे दो आधारों पर ना पर जा सकता है नमबर आ कैलोरीज माप इन तथा नमबर वा मासे को पफ़ोग वेक या आए माप इन इसे भी दो आधारों पर माप इन जा सकता है तुल्ना के आधार पर एवम वाहे प्रतिव्यक्ति आय के रूप में डॉलर माप इन अब आगे हमारे आते हैं पौवर्टी लाइन यानकी निर्धनता रेखा निर्धनता रेखा बित्रन रेखा पर कटाव विंदु है जो जनसंख्या को निर्धनों तथा गैर निर्धनों में विभाजित करती हैं इस रेखा के नीचे जीवनियापन करने वाले लोगों को निर्धन माना जाता है और रेखा के उपर के लोगों को गैर निर्धन नौन पूर माना जाता है मान लोग 10 व्यक्ति हैं जिनकी वार्षिक आए 500 रुपे, 1000 रुपे, 2000 रुपे, 4000, 5000, 7000, 8000, 9000 और 10,000 तथा 12,000 हैं तथा निर्धन तर रेखा 5000 रुपे है इससे इस पश्ट है कि 5 व्यक्ति निर्धन तर रेखा के नीचे है दूसरे शब्दों में 50 प्रतिशक लोग निर्धन तर रेखा से नीचे है आज के लिए इतना ही थैंक्यू वरी मच